राधे राधे। मैं Deependra सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। क्लास ट्वेल्थ के बच्चे पढ़ रहे थे क्लास physics kumar Mittal की बुक से numerical. Numerical में आप लोगों ने पढ़ लिया था लेसन फर्स्ट वैद्युत विभव तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के numerical और गॉस की प्रमेय के भी numerical आप लोगों ने पढ़ लिए थे। अब जो आप लोग पढ़ रहे थे वो पढ़ रहे थे थर्ड लेसन वैद्युत क्षेत्र की वैद्युत विभव, और वैद्युत विभव में आप लोगों ने ट्वेंटी नंबर numerical तक पढ़ दिया था। फर्स्ट वीडियो में लेक्चर में हमने दस numerical डाले थे, सेकंड लेक्चर में भी दस numerical डाले थे, और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वैद्युत विभव का लेक्चर नंबर थर्ड, और जिसमें आप लोग पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इक्कीस से numerical. आप सभी से रिक्वेस्ट है, ये एजुकेशनल चैनल है और आप सभी अगर इस वीडियो को जिन जिन बच्चों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है, आपके लिए लाभकारी है, तो इसको लाइक कर दिया करें। अन्य अपने दोस्तों को, मित्रों को और परिचितों को शेयर करें जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में है, क्लास टेंथ में है, जिससे वो लोग भी क्या करें, इसका लाभ उठा सकें। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपसे, दिए गए आवेशों के निकाय की कुल स्थिति ऊर्जा ज्ञात कीजिए। तो निकालेंगे निकाय की कुल स्थितिज ऊर्जा, कुल स्थितिज ऊर्जा निकालेंगे। U equal क्या होगा, one upon four pi epsilon zero Q one Q two. तो देखो इनका इनका गुणा करेंगे आएगा क्यू स्क्वायर, नीचे क्या दे रहा है बीच की दूरी ए, इनका इनका गुणा करेंगे तो आ जाएगा माइनस के क्यू स्क्वायर अपॉन नीचे क्या दे रहा है टू ए, इसका इसका गुणा करेंगे माइनस के क्यू स्क्वायर, नीचे क्या आ जाएगा two A. U equal one upon four pi epsilon zero, इन दोनों में टू ए ऊपर मिल रहा है, इसमें नहीं मिल रहा है तो इसमें टू का नीचे गुणा कर दें तो टू का ऊपर भी गुणा कर देंगे, तो ये आ जाएगा two Q square upon two A plus का, और ये दोनों जुड़ जाएंगे तो minus two Q square upon two A minus के दोनों कट जाएंगे, यू क्या आ जाएगा जीरो। तो इस निकाय की जो स्थिति ऊर्जा है वो क्या होगी, जीरो हो जाएगी। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन देखिए, विभवांतर दे रहा है दस मीटर तार की लंबाई दे रहा है एक वोल्ट, आपसे कह रहा है विभव प्रवणता का मान ज्ञात कीजिए। तो देखो विभव प्रवणता बराबर होता है विभवांतर अपॉन लंबाई। विभवांतर कितना दे रहा है दस और लंबाई कितनी दे रहा है एक, आंसर क्या आ गया दस वोल्ट प्रति मीटर।
ये हो गया इसका answer. Thirty three number question देखिए, थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन में आपसे कह रहा है, कह रहा है एक कुलिज नलिका में कैथोड तथा एनोड के बीच विभवांतर दे रहा है 200 किलो वोल्ट। किलो वोल्ट को हम लोग वोल्ट में बदलेंगे तो 200 गुणा टेन की पावर थ्री वोल्ट। और दे रहा है कैथोड तथा एनोड के बीच की दूरी 20 सेंटीमीटर दे रहा है, मीटर बदल देंगे दस की आते हैं माइनस दो का गुणा कर देंगे। अब निकालेंगे हम लोग क्या, ये बीच की दूरी आ गई। अब निकालना है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता या वैद्युत क्षेत्र ई, ई बराबर विभवांतर अपॉन दूरी। विभवांतर आ रहा है आपका टू हंड्रेड इंटू टेन की पावर थ्री, दूरी आ रही बीस गुणा दस की आते हैं माइनस दो, इससे काटेंगे दस बार जाएगा तो ये हो जाएगा टेन इंटू टेन की पावर, ये ऊपर जाएगा तो दो प्लस के हो जाएगा तो टेन की पावर हो जाएगा फाइव। या इसको लिख सकते हैं हम लोग क्या, या इतना ही आंसर आ रहा है तो इतना ही लिख लो वोल्ट और नीचे मीटर, तो वोल्ट प्रति मीटर। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभव प्रवणता का फार्मूला एक ही होता है, दोनों सेम है। देखो thirty four number question, thirty four number question में आपको आवेश दे रहा है और कह रहा है आपसे कि three point zero into ten की पावर माइनस एट कूलाम के एक वैद्युत आवेश को एक समान वैद्युत क्षेत्र में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य आपका इतना है। आपसे कह रहा है उन बिंदुओं के बीच की दूरी इतनी है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात की है। देखो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होता है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता या वैद्युत क्षेत्र ई इक्वल होता है, आपने पढ़ा है डेल्टा वी अपॉन डी, बीच की दूरी। अब डेल्टा वी जो है वो बराबर होता है W upon Q upon D, तो ये इक्वल आ जाएगा W upon Q D. W देखो इसमें ये आपको दे रहा है, W की वैल्यू रखेंगे, W का मान दे रहा है three point two four into ten की power minus four upon Q का मान रखेंगे दे रहा है थ्री इंटू टेन की पावर माइनस एट और डी का मान दे रहा है ट्वेल्व सेंटीमीटर, मीटर बदल देंगे दस की घाते माइनस के दो। इसको अब हम लोग सॉल्व करेंगे, तो जब इसको सॉल्व करेंगे तीन से इसको डिवाइड करेंगे, तीन एकम तीन, दो में भाग नहीं जाएगा, जीरो थ्री आठ चौबीस, बारह से डिवाइड करेंगे बारह नवैया एक सौ आठ, दो अंक बाद दशमलव है तो जीरो पॉइंट नाइन हो जाएगा ये, तो इक्वल आएगा zero point zero nine into ten की पावर आठ दो दस, ये दस माइनस के ऊपर जाएंगे तो प्लस के दस, प्लस के दस में माइनस चार कम हो जाएगा प्लस छः, दो अंक उस तरफ दशमलव ले जाएंगे तो आएगा nine point zero into ten की पावर, दशमलव जब उस तरफ जाता है तो घात माइनस की होती है, दो अंक है तो दो घात माइनस की, तो छः में दो माइनस करेंगे क्या आएगा चार, इतने वोल्ट प्रति मीटर अथवा न्यूटन प्रति कूलाम। ये हो गया आंसर।
देखिए थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपसे, कह रहा है कि एक कैथोड किरण नलिका की प्लेटें समांतर हैं और उनके बीच की दूरी 0.6 सेंटीमीटर है, इसको मीटर में बदल दिया। इसके बाद कह रहा है आपसे कि इनके बीच विभवांतर जो है 15 किलो वोल्ट है, तो इसको वोल्ट में बदलेंगे तो 15 इंटू टेन की पावर थ्री वोल्ट। किलो वोल्ट से हमने किसमें बदल दिया, वोल्ट में। इसके बाद आपसे कह रहा है दोनों प्लेटों के बीच गुजरने वाले इलेक्ट्रॉन पर लगने वाले बल की गणना कीजिए, तो बल निकालना है, वैद्युत बल। F बराबर होता है E इंटू क्यू। ई का मान होता है डेल्टा वी अपॉन डी, और Q एक इलेक्ट्रॉन कह रहा है तो इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होता है वो होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। इसका मान आपको दे रहा है पंद्रह गुणा दस की घात तीन। इसका मान आपको दे रहा है डी का zero point six into ten की पावर माइनस दो, और ये दे रहा है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। दशमलव से दशमलव कैंसिल, तीन दूनी छः तिरपन पंद्रह, दो से काटेंगे आठ बार, आठ पंच चालीस गुणा दस की घात दो ऊपर जाएगा प्लस का, तो ये दो प्लस के तीन, ये प्लस के पाँच, पाँच इसमें कम हो जाएगा, बचेगा चौदह। यहाँ दशमलव एक अंक इधर आए तो four point zero into ten की पावर इधर जब आते हैं घाते प्लस की तो एक प्लस की करेंगे तो बचेगा थर्टीन इतने न्यूटन। ये तो आ गया बल का मान four point zero into ten की पावर माइनस थर्टीन न्यूटन। अब आपसे कह रहा है त्वरण ज्ञात कीजिए, तो त्वरण के लिए देखो एफ बराबर होता है एम ए, तो एम ए बराबर एफ, और एफ का मान आपको दे रहा है four point zero into ten की पावर माइनस थर्टीन। एम का मान होता है इलेक्ट्रॉन पर बल nine point zero into ten की power minus thirty one into A equal four point zero into ten की पावर माइनस थर्टीन। इसके बाद देखो आगे हम लोग सॉल्व करेंगे तो ए जो आएगा त्वरण वो आएगा फोर अपॉन नाइन, दशमलव बाद जीरो से कोई मतलब नहीं, टेन की पावर माइनस थर्टीन, ये नीचे टेन की पावर माइनस थर्टी वन, नौ से डिवाइड करेंगे, नचो को छत्तीस, नचो को छत्तीस, ऐसे आता रहेगा। ये ऊपर जाएगा इकतीस, ये है तेरह, तो इकतीस प्लस का हो जाएगा, इकतीस में तेरह घटा देंगे, ग्यारह में जाएगा तीन, आठ तीन ग्यारह, दो में एक जाएगा, बचेगा एक तो बचेगा अठारह। एक अंक उस तरफ ले जाएंगे तो आएगा four point four into ten की पावर उधर जाते हैं घात माइनस की तो बचेगा सेवनटीन इतने क्या आएगा मात्रक? मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। ये हो गया त्वरण का मान four point four into ten की पावर सेवनटीन मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर देखिए thirty seven, thirty seven number कह रहा है बीच की दूरी दो सेंटीमीटर, विभवांतर आपको दे रहा है एक सौ बीस, कह रहा है दो क्षैतिज समांतर प्लेटें एक दूसरे से दो दशमलव जीरो सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। इनको हम लोग मीटर बदल देंगे तो two point zero into ten की पावर माइनस टू मीटर। ठीक है, इसके बाद विभवांतर दे रहा है आपको एक सौ बीस वोल्ट। नंबर एक में कह रहा है प्लेटों के बीच वैद्युत क्षेत्र निकालना है, तो सबसे पहला वैद्युत क्षेत्र निकालेंगे। वैद्युत क्षेत्र जब निकालेंगे हम लोग इक्वल तो ये होता है delta V upon D. Delta V आपको दे रहा है एक सौ बीस, डी दे रहा है टू इंटू टेन की पावर माइनस टू, इससे काटेंगे सिक्सटी, ये ऊपर जाएगा तो ई का जो मान आएगा वो आ जाएगा सिक्सटी इंटू टेन की पावर ये ऊपर जाएगा प्लस के दो, तो ई इक्वल हो गया एक, यहाँ पे दशमलव एक अंक इस तरफ लाए तो सिक्स पॉइंट जीरो, इधर आते हैं घात प्लस की तो दस की घात में एक प्लस के कर देंगे तो आ जाएगा तीन इतने वोल्ट प्रति metre. Second number, second number कह रहा है इलेक्ट्रॉन पर वैद्युत बल, इलेक्ट्रॉन पर वैद्युत बल, बल F बराबर होता है E इंटू क्यू, और इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होता है वो होता है E। सॉल्व करेंगे जब इसको तो E का मान दे रहा है six point zero into ten की पावर थ्री और इसका मान होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। सोलह छक्का छियानवे तो नाइन पॉइंट सिक्स, नाइनटीन में थ्री जाएंगे माइनस के सिक्सटीन इतने न्यूटन। ये क्या हो गया इसका सेकेंड आंसर। इसके बाद थर्ड, थर्ड में कह रहा है आपसे कि इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में वैद्युत ऊर्जा में वृद्धि, तो इलेक्ट्रॉन की वैद्युत ऊर्जा में वृद्धि, वैद्युत ऊर्जा में हम लोग वृद्धि निकालेंगे तो वृद्धि बराबर होता है या किया गया कार्य बराबर होता है विभवांतर इंटू आवेश। विभवांतर आपको दे रहा है एक सौ बीस, आवेश है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। सोलह का गुणा करेंगे तो सोलह का जीरो में करेंगे जीरो आएगा, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह एकम सोलह और तीन उन्नीस, एक अंक बाद दशमलव, एक अंक बाद दशमलव, टेन की पावर माइनस नाइनटीन, दो अंक बाद दशमलव ले आएंगे तो one point nine two into ten की पावर, इधर दो अंक आए हैं तो दो घातें प्लस की तो माइनस नाइनटीन में दो प्लस के तो माइनस के सेवनटीन जूल। ये किया गया कार्य आ गया या स्थिति ऊर्जा में होने वाली वृद्धि आ गई।
क्वेश्चन नंबर देखिए thirty eight. Thirty eight number question कह रहा है प्लेटों के बीच की दूरी दे रहा है आपको, कह रहा है कि धातु की दो प्लेटें एक दूसरे से पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर है, तो इनको मीटर में बदल लेंगे तो हो जाएगा फाइव इंटू टेन की पावर माइनस दो मीटर। कह रहा है विभवांतर इनके बीच विभवांतर 200 वोल्ट का है। गणना कीजिए प्लेटों के बीच गुजरने वाले अल्फा कण पर कार्यरत बल, तो अल्फा कण पर कार्यरत बल, बल बराबर होता है वैद्युत क्षेत्र इंटू आवेश। वैद्युत क्षेत्र बराबर होता है विभवांतर अपॉन दूरी, और आवेश अल्फा कण पर होता है three point two into ten की पावर माइनस नाइनटीन। डेल्टा भी आपको दे रहा है टू हंड्रेड, डी आपको दे रहा है फाइव इंटू टेन की पावर माइनस दो इंटू ये three point two into ten की पावर माइनस नाइनटीन। पाँच से काटेंगे चालीस बार जाएगा, इसका इसमें गुणा करेंगे जीरो चार दूनी आठ और चार तई बारह, एक अंक बाद दशमलव है, एक अंक बाद दशमलव रख देंगे। इसके बाद ये जब ऊपर जाएगा तो दस की आते माइनस दो ऊपर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो उन्नीस में माइनस उन्नीस में प्लस के दो करेंगे माइनस सेवेंटीन। दो अंक इस तरफ यहाँ दशमलव है, यहाँ लाना है, तो कितने अंक है एक और दो, दो अंक दशमलव इस तरफ आए तो दो घाते और प्लस की, तो क्या बचेगी माइनस सत्रह में दो प्लस कर देंगे तो माइनस के पंद्रह इतने वोल्ट प्रति मीटर या न्यूटन प्रति कूलाम। ये हो गया आपका पहला आंसर। इसके बाद देखिए दूसरा कह रहा है अल्फा कण की गति ऊर्जा में वृद्धि, पहला हो गया। सेकंड, अल्फा कण की गतिज ऊर्जा में वृद्धि, इसमें हम लोग वृद्धि करेंगे तो वृद्धि बराबर होता है विभवांतर इंटू आवेश। विभवांतर आपको दे रहा है 200 वोल्ट और आवेश इसका 3.2 point two into ten की पावर माइनस नाइनटीन, बत्तीस दूनी चौंसठ, दो जीरो, एक अंक बाद दशमलव इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन। इसमें दो अंक इस तरफ आएंगे तो six point four into ten की पावर, दो अंक इस तरफ आए दो घाते प्लस की तो माइनस के सेवनटीन इतने जूल, तो six point four into ten की पावर माइनस सेवनटीन जूल। ये आपका हो गया second answer. Thirty nine number question देखिए, कह रहा है कि अल्फा कण पर को 10 लाख वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित किया जाता है, तो 10 लाख वोल्ट का मतलब टेन इंटू टेन की पावर फाइव वोल्ट। अब देखो कह रहा है इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, तो अल्फा कण पर आवेश हो गया इतना, तो गतिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा वही होती है जो स्थिति ऊर्जा होती है। तो गतिज ऊर्जा का मतलब विभवांतर इंटू आवेश। विभवांतर टेन इंटू टेन की पावर फाइव, आवेश हो गया three point two into ten की पावर माइनस नाइनटीन। पाँच एक ये छः, छः घाते प्लस की, छः घाते इसमें घटाएंगे तो आएगा three point two into ten की पावर माइनस सिक्सटीन, छः घटा रहे हैं तो माइनस के तेरह इतने जूल। पहला आंसर हो गया। सेकेंड में कह रहा है प्रोटॉन को इसी विभवांतर द्वारा त्वरित किया जाए तो प्रोटॉन की गति ऊर्जा कितनी होगी। तो प्रोटॉन की गतिज ऊर्जा, ऊर्जा बराबर वही विभवांतर इंटू प्रोटॉन का आवेश। विभवांतर दे रहा है टेन इंटू टेन की पावर फाइव और इस पर जो आवेश होता है वो होता है प्रोटॉन पर one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। तो ये आ गया वन पॉइंट सिक्स, पाँच एक छः, छः इसमें कम हो जाएगा टेन की पावर माइनस थर्टीन जूल। तीसरा कह रहा है किसकी गतिज ऊर्जा अधिक होगी, सॉरी किसकी चाल अधिक होगी, तो जिसकी गतिज ऊर्जा अधिक उसकी चाल अधिक। तो लिखेंगे प्रोटॉन की, कह रहा है किसकी चाल अधिक होगी, तो देखो प्रोटॉन क्या होता है, हल्का होता है, तो प्रोटॉन हल्का होने के कारण प्रोटॉन की गति ऊर्जा अधिक होगी। तो प्रोटॉन हल्का होने के कारण कारण इसकी गतिज ऊर्जा अधिक होगी। इसका वेग सॉरी पूछ रहा है, गतिज ऊर्जा तो आपको इसमें कम दे रहा है, तो इसका वेग अधिक होगा, वेग अधिक होगा। ये आ गया आंसर। देखिए फोर्टी नंबर क्वेश्चन देखिए, एक एक्सरसाइज का इसलिए चैप्टर का सबसे अंतिम क्वेश्चन। देखो आवेश दे रहा है आपसे क्वेश्चन में, कह रहा है प्लस के five point zero into ten की पावर माइनस सेवन कूलाम तथा माइनस के five point zero into ten की पावर माइनस सेवन कूलाम के दो बिंदु आवेशों के बीच की दूरी एक सेंटीमीटर है। तो आवेशों के बीच की दूरी एक सेंटीमीटर थी, इसको हमने मीटर में बदल दिया। और इनके केंद्र से कह रहा है पचास सेंटीमीटर की दूरी पर वैद्युत विभव ज्ञात करना है, वो भी अक्ष में। तो अच्छी स्थिति के कारण वैद्युत विभव, अच्छी स्थिति में विभव या वैद्युत विभव, फार्मूला होता है one upon four pi epsilon zero P upon R square, इतने वोल्ट। अब देखो इसको सॉल्व करेंगे तो इसका मान हो गया नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, पी का मान होता है क्यू इंटू टू एल और आर आपको दे रहा है पचास गुणा दस की घातें माइनस दो इसका स्क्वायर।
V equal nine into ten की पावर नाइन, क्यू का मान दोनों में से कोई रख दे, फाइव इंटू टेन की पावर जो हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस सेवन, टू एल आपको दे रहा है one point zero into ten की पावर माइनस टू, इसको करेंगे तो ये आएगा पचास का स्क्वायर हो जाएगा, या पचास गुणा पचास इंटू टेन की पावर माइनस दो गुणा टेन की पावर माइनस दो, इससे कैंसिल, पाँच से क्रॉस करेंगे दस बार, पाँच का भाग इसमें दो, पाँच एकम पाँच बचेंगे चार, पाँच अट्ठे चालीस, एक जीरो ये एक जीरो गए, दस की घाते दो प्लस की दो माइनस की कट गए। अब ये सात और ये दो, तो क्या बचेगा, दस की घाते बचेगा दो, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं वन एट, दो का मतलब दो जीरो, एक अंक बाद दशमलव है, एक अंक बाद दशमलव, तो एक सौ अस्सी वोल्ट इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। तो इस प्रकार जो चैप्टर आपका चल रहा था थर्ड वैद्युत विभव, उसके आपके numerical पूरे फोर्टी थे, पूरे के फोर्टी कंप्लीट हो गए, ठीक है। अब फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट चैप्टर में कल किसी अन्य टॉपिक को लेके, तब तक के लिए राधे राधे।